हेलो फ्रेंट स्वागात आप सभी का अपनी यूट्वी चनल पर एन एक्सपोर्ट अप ये सौल गुरू और आज हम लोग 25 से ले करके 28 नॉबर तक का करेंट अपरेस देखेंगे जो नए बच्चे हमाँ इस चनल पर उनको बता जाता हूं कि इस चनल पर आपको बिहार के साथ साथ देश के सभी एक्जाम का लेटेस्ट अपडेट या नोटिकेशन दिया आता है साथी साथ उसके पेपर एनलाइसिस और उसके एसपेक्टर डियर्ड भी बताया जाता है इसके साथी साथ इस चनल पर आपको बिहार दरोगा तेथा बिहार एससी इंटर लेबल के लिए बिलकुल फ्री यूटूब बैच उन बच्चों के लाया गया है इस त्राइड में 25 और 26 नौंबर का मैंने एक साथी रख दिया जो जो इंपोर्टन थे और यह करेंट अपरेंस जो है वह आपको बिहार के सभी एक्जाम पर साथ साथ देश के जितने वी एक्जाम हो तो यह समय देखने को मिलेंगे बस यही है कि आप इसे देखने के है कौन अलकाराज गालफिया ने यानि कार्लोस अलकाराज जो के एक जाने माने यूएस गोलफर है उन्होंने जीताई से ठीक है नेक्स बात करते हैं बीवी लाल जिनका हाल ही में निधन हुआ है वो किस छेद्र सम्बंदीत थे तो बीवी लाल का सम्बंद है पुरतत्तव नहां बनाएगी तो वह है गुजरात नेक्स गोश्चन हाल ही में किस राज सरकार ने 1.80 लाग की वार्सिक आयोवाले परवारों की बेटियों को नीजी एवं सरकारी कॉलेजी में सिक्छा मुप्त देने की खुसना की है तो यह हार्याना सरकार जिसका है मुख मत्रिया ने के वाला है 10-17 दिसंबर तक होने वाला है इसका आयोजन किस राज को होगा दिली जीज point दोस्तो भारत में पेहली बार हो रहा है खेल्वे इंडिया Para Games जीसका इव早 दिन का यह पूरा इेवेंट होगा नेक्स बात करते है पढ industrial मचली को किस राज का राज कियेbelsुन किय जी है दोस्तों अब राजकिय मचली भी होती है जैसे हमारी बिहार की मांगूड है वैसे ही गुजरात की राजकिय मचली हो गई है घोल ठीक है नेक्स बात करते हैं ISR ने अधिक उपस देने वाले काली मिर्च को किस किस्म को भिक्सित किया है उसे क्या नाम दिया गया है तो जो काली मिर्च जो भिक्सित किया गया है demiş के द्वारा उसका नाम दिया गया है चंद्रा ठीक है next किस राजू को काजू के लिए भगौलु जी टेक दिया गया है very very important जी आटेक जिसको बोलते है जोगरिफिकल इंडेक्स और जी आटेक दिया गया है किसको काजू को तो वो गोवा ठीक है नेक्ट बात करते हैं भारत का कौन सा राज पुरुस होकी बिश्व कब 2030 की मेजवानी करेगा पुरुस होकी जो की काफी important मतलब कह सकते हैं सिनरियो है त तो होकी का जो इस बार जो इवेंट लीड करेगा राज वो है उडिसा तो यह रहा दोस्तों दो आपका दिन का 25 और 26 नौंबर का चलिए बसुरू करते है 27 नौंबर का यह रहा का सामने पहला कौस्चन एकिक्रित लोगपाल योजना का समद किससे है तो लोगपाल जोसे प लोगपाल योजना जो बोलते हैं इंटिगेटेट लोगपाल स्कीम का समद्ध है भारतरी जर्व बैंक से नेक्स्ट बार करते हैं नेशनल मेटरलिजिस्ट नेशनल मेटरर्जिस्ट अवार्ड से किसे समानित किया गया है तो यह है डॉक्टर देवसीस बटचार ठीक है न यंग पूछा गया कि यंग किसको दिया गया है तो निरोय की राम लेंगे और अगर ओल्वे पूछा गया तो भटचार देवसीस का नाम लेंगे ठीक है नेश्ट बात करते हैं पॉस्ट नमर फोर सेयुक्तिस्टन अभ्यास सूरे किरन सूरे किरन का नाम आते ही याद रख होता है नेपाल के बीच में आयोजन होता है इस बात करते हैं चीन में तेजी से फैल रहा है रहसमय वायरस का नाम दोस्तों चीन में फिर से और नया वायरस फैल रहा है इस वारस का नाम जोड़ आपके पूछने को मिलेगा चुकि कहीं न कहीं चीन ही पूरे इंडिया की एकनोमी या पूरे वर्ल्ट की एकनोमी को बरवात करने हम इसका बहुत बड़ा योगदान रहा है तो फिर से नया वारस चीन में फ्याल लाज इसका नाम दिया गया है हाली में डेनियल नोबोवा ने किस देश के राष्टपती के रूप में सपतली है याद रखेगा अपॉंटमेंट और ओथ जो है वो आपके एकजाम के काफी इंपॉर्ट हो जाता है तो डेनियल का नाम आते ही आपको याद होना चाहिए इकवाडर ठेक है इकवाडर की तिरानदाजी चेंपिएंशीप में कुल कितने स्वन पदक जीते हैं तो आपके तिरानदाजी में जीता गया है चार स्वन पदक के साथ कुल 9 पदक ठीक है जिसमें 4 गोल मेडल है नेक्स बात करते हैं सम्मिधान दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है तो पता ही होगा Constitution Day ज वो जो कि सादूर मंत है वो non-vej नहीं खाते हैं तो उने का कि 25 नौंबर को हर साल no non-vej दे रहेगा यह उस साल उस दिन 25 नौंबर को यूपी के किसी भी छेत्र में एक किसी भी जगा पर non-vej नहीं बनेगा ठीके दोस्तों तो यह रहा आपका 27 नौंबर का चलिए देखते है 28 नौंबर का पहला कोश्चन भारत उस 2024 में किसकी अधिक्स्ता करेगा तो 2024 में भारत अधिक्स्ता करेगा ISO जिसको बोलते हैं अंतराष्टिय चीनी शंगठन नेक्स्ट, हाली में भारतिय मुल गे किसने स्वीडन में आयुजित यूग स्पोर्ट्स चैंपियन से 2003 में गोल्व मिडल जीता है तो भारत के रहने वाले जिनका नाम हे इसवर सर्मा ने यूरोप में आयुजित होने वाले यूजित होने यूजित जीता है हाली में किस राजी सरकार ने मिशन दक्ष लॉंच किया है तो मिशन दक्ष यानि दक्षता और दक्षता हमारे बिहार में देखनों को मिलती है हाली में किसको भारतिये Green Building Council इसको बोलते हैं IGBC द्वारा Platinum की उच्तम रैटिंग के साथ Green Railway Station Certificate से सम्मानित किया गया है तो यह important question है Green Railway Certificate यानि वहाँ पर हर जगा आपको Green नी देखनों मिलेगी ऐसा कुछ नहीं है Green Railway Station का मतलब होता है कि वहाँ पर जो भी material लगाए के हैं railway के द्वारा या जो भी चीज़ों आपर manage की जाती है वह काफी कह सकते हैं well defined होती है और well publicly होती है और ये लोग उसका असानिस और मजबूति उसका इस्तमाल किया जा सकता है तो वह है वीचेवाड़ा railway station Next T20 फॉर्मेटर सबसे जादा रन 220 रन बनाने वाले टीम बन गई है याद रखिए अगर 220 रन बनाने वाली है भारतिय टीम ने T20 में 9 वी बार 220 रन बनाया है यानि T20 में भारत ने 9 वी बार 220 रन का टागेट बनाया है और इस तरह से ये पहली बन चुकी है भारतिय टीम पूरे देश में Next हाली में किस देश की कंपणी ने दुनिया की पहली इलेक्ट्रिकल एयर टैक्सी यानि इलेक्ट्रिकल एयर टैक्सी अब हवा में टैक्सी उड़ेगी कि त्यारी की है वह है अमेरिका की कंपणी जिसका नाम है जोबी एविएशन यानि आपको टैक्सी के रूप में वह यानि पर limbs मंदिर और आज का ये लास्ट कॉस्ट्टन किस व्यक्ति ने यूरोपीय योग खेल चैंपियनसिप 2013 में स्वन पतक जीता है जो यूरोपीय योग जो देखे ही थे आप लोग हम देखे थे जो स्वीडन में हो रहा था उसमें जीते है इस्वर सर्मा आप लोग देख रहे हैं करोश्चन मतथ़ जो European योग हो रहा जो कि Sweden लो उसमें भारत के इसवर सर्माने गोल्ड मिडल जीता है ठीक दोस्तों तो यह रहा आपके चार दिन का 25, 26, 27 और 28 का करेंड अफेर्स अजोग आपको करेंड अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेले का जोग हीट कर लिजेगा साती साथ जो भी आप एक्जाम के त्यारी करते हैं वो आपको चैनल से जुड़ जाए ठीक है दोस्तों बबैट टेकर में अच्छा लेट तो थैंक यू